जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो के साथ। मैं हूं Sanjeev Kainthla, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल Him Guruji. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश फॉरेस्ट गार्ड का सिलेबस। तो इस आपको मैं बताऊंगा कि आपका जो सिलेबस है किस प्रकार से होगा, आपको किस प्रकार से एग्ज़ाम की तैयारी करनी है। पिछली वीडियो में आपने देखा कि 311 फॉरेस्ट गार्ड के पद है, इसके बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया है। अलग अलग डिस्ट्रिक्ट वाइज, अलग अलग सर्कल वाइज कितने कितने पद है, किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा हिमाचल प्रदेश फॉरेस्ट गार्ड का सिलेबस कौन-कौन सा होगा, क्या-क्या इसमें पूछा जाएगा, कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आज तक जो पिछले पेपर हुए हैं उसमें कहाँ-कहाँ से पेपर में क्वेश्चन पूछे गए थे। तो पिछले पेपर यदि आपने देखने हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन से जो है प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। तो इस वीडियो में सबसे पहले आपको बताऊंगा कि हिमाचल प्रदेश फॉरेस्ट गार्ड का जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है वो किस प्रकार से होता है, उसमें क्या-क्या आपका जो मेजरमेंट होता है, किस प्रकार से आपका होना चाहिए, तो आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं 100 मीटर की रेस होती है, बॉयज़ के लिए 14 सेकंड है और गर्ल्स के लिए 17 सेकंड में ये पास करनी है। ये सिर्फ क्वालिफाइंग होगी। और आपका फिर 800 मीटर रेस है, इसमें आपको बॉयज़ के लिए 2 मिनट 45 सेकंड में पास करना है, गर्ल्स को 4 मिनट 15 सेकंड में पास करना है। हाई जंप की बात करते हैं तो बॉयज़ के लिए है 1.25 मीटर और गर्ल्स के लिए है 1 मीटर। लॉन्ग जंप की बात करते हैं तो 4 मीटर बॉयज़ के लिए है और 3 मीटर गर्ल्स के लिए होगा। ये जो ग्राउंड टेस्ट होगा ये सिर्फ क्वालिफाइंग होगा, इसके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे। अब बात करते हैं रिटन एग्ज़ाम की। जो आपका रिटन एग्ज़ाम है इसमें आपको जो कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, कैसे कैसे आपको पूछा जाएगा, ये देखिए आपको इस वीडियो में बताता हूँ। सबसे पहले है आपकी general awareness, general science and forest of Himachal Pradesh, फिर आपका environment of environment and wild life. ये जो टोटली है ये आपके 80 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और फिर आपका जो 15 नंबर के बच जाते हैं उसमें आपका general knowledge, aptitude, reasoning, personal interview, ये आपका 15 मार्क्स का होगा और टोटल आपका जो एग्ज़ाम होगा ये आपके 100 नंबर का होगा। मल्टीपल चॉइसेस में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और विद टाइम ड्यूरेशन की बात करते हैं तो इसमें जो टाइम ड्यूरेशन है वो 75 मिनट आपको टाइम दिया जाएगा। एप्टीट्यूड सिलेबस की बात करते हैं तो इसमें आप देख सकते हैं जो आपके कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक टॉपिक हो गए उसके बारे में आपको मैं बताता हूँ। जैसे आपके प्रोबेबिलिटी है, टाइम एंड डिस्टेंस है, ऑड मैन आउट है, रेसेस एंड गेम्स है, नंबर ऑफ एजेस है, एवरेजेस है, फिर आपके प्रॉफिट एंड लॉस भी इसमें एक क्वेश्चन आपका ज़रूर पूछा जाता है। फिर आपके सिंपल इक्वेशन भी एक क्वेश्चन आपको ज़रूर पूछा जाएगा। और कंपाउंड इंटरेस्ट है, बोट्स एंड स्ट्रीम्स है, mixtures, simple interest, simplification, problems, LCM और एचसीएफ की एक ज़रूर क्वेश्चन आएगा आपको इसमें। फिर आपका एक time and work relation partnership का भी एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। फिर आपके रीजनिंग की है तो आप देख सकते हैं मिरर इमेजेस का एक क्वेश्चन आएगा, ग्रुपिंग, फिर आपके फिगर मैट्रिक्स क्वेश्चन हो गए, प्रॉब्लम is calculation है, डिसीजन मेकिंग है, इन्फ्रेंस का भी एक प्रश्न आपको इसमें पूछा जा सकता है। फिर आपका एक क्वेश्चन आप देख सकते हैं, एनालॉग से पूछ सकते हैं, नॉन वर्बल से पूछ सकते हैं, test of direction, number series, alphabets, arguments, Venn diagram हो सकता है, ब्लड रिलेशन का भी, coding decoding, number of ranking, arithmetical reasoning. फिर है आपका जो अगला है जनरल अवेयरनेस में आप देख सकते हैं Indian history, Indian culture and heritage, current affair हो सकता है, Indian polity, Indian constitution, science and technology, Indian geography, IT and space etcetera. फिर आपकी इंडियन इकोनॉमी की। फिर आपका देख सकते हैं जनरल नॉलेज में है अवार्ड, ऑथर, फ्लावर, आपके defence, culture, religion, language, capital, wars, neighbours. फिर आपका करंट अफेयर में भी आपको पूछे जाते हैं करंट अफेयर, हिस्ट्री, एंथम, जो आपके इम्पोर्टेंट नेशनल फैक्ट्स है। फिर आपके heritage and arts, dance, currency, bird, animal, इससे आपको जो क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। इसकी मैं आपको वीडियो बनाऊंगा, पहले ही वीडियो बनाई है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख लीजिए, वहाँ पे प्लेलिस्ट में दियोगे। एब्रीवेशंस है, डिस्कवरीज है, डिजीज एंड न्यूट्रिशन है, सॉन्ग, फ्लैग, मोमेंट्स, फिर आपके पर्सनालिटीज, फ्रीडम मूवमेंट्स, आपके championship, winner, terms, common names, full form, soil, river, mountain, ports, land, herbals हो गया आपका, number of players, culture, religion, dance और हिस्ट्री एंड आर्ट्स। फिर आपका इन्वायरमेंट और वाइल्ड लाइफ में देख सकते हैं आपके बायोडाइवर्सिटी हो सकती है, वाटर रिसोर्स, इसमें सारे दोस्तों एक क्वेश्चन आपको एक एक ज़रूर आएगा, एक एक दो क्वेश्चन इसमें ज़रूर पूछे जाते हैं। Environment, mining and environment, agriculture and environment, renewable energy, environmental impact assessment, concept of Suitable development, study, studying birds, wild life poaching और आपका वाइल्ड लाइफ से संबंधित आपको बहुत सारे क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। Conservation of wild life research, इसमें वीडियो बनाई हुई है, यदि आपने नहीं देखी है तो आप देख लीजिएगा। और world diversity, mammal identification and social organisation, इससे संबंधित आपको बहुत सारे जो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं। इसके उपरांत इसमें जो आपका हिंदी के भी कुछ टॉपिक रहते हैं तो वो मैं आपको बताता हूँ, जैसे आपके संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या फिर आपके पर्यायवाची शब्द, आपके विलोम शब्द, इस तरह से दोस्तों हिंदी के भी कुछ सिलेबस रहता है। तो मैंने इसकी भी पहले वीडियो बनाई है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप मुझे एक बार बता दीजिएगा कि इसमें आपको कौन सा टॉपिक बनाऊं, तो मैं आपको उसके लिए भी एक टॉपिक बना लूँगा, क्योंकि हिंदी के भी तकरीबन दस क्वेश्चन इसमें ज़रूर पूछे जाते हैं। तो हमारी आज की वीडियो हम यहीं समाप्त करेंगे। तो साथियों, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा, कमेंट करके अपना जो राय है ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, जितनी ज़्यादा आप मुझे लाइक करते हैं मुझे मोटिवेशन मिलती है, मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ। तो जो हमारी अगली वीडियो होगी वो मैं आपको बताऊंगा नंबर ऑफ प्लेयर्स के बारे में कि किस गेम में कितने प्लेयर्स होते हैं। तो इसका एक क्वेश्चन आपको ज़रूर, एक या दो क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे। तो मैं आपको जो अगला टॉपिक होगा हम इसी पर बनाएंगे कि आपको जो नंबर ऑफ प्लेयर्स है वो कितने होते हैं किस गेम में, तो आपके लिए एक वीडियो इसकी पक्की होगी। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। आपके लिए बहुत सारा बधाइयाँ, आप अच्छे से तैयारी कीजिए, एग्ज़ाम को क्रैक कीजिएगा। Thank you दोस्तों, have a nice day.